हेलो फ्रेंस दिस इस मी गारगी और आप देख रहे हैं श्रेश्ट भारत इन दिनों वालीबुड में शादियों का सीजन चल रहा है साल के शुरुवात में आमिर की बेटी की शादी हुई फिर रकुल प्रीट सिंग और जेकी ने शादी रचाई अब लिस्ट में अगले माने जा रहे हैं पुलकित समराट और कृती खरबंदा लेकिन उससे भी उपर जिस जोडी की इस बार चर्चा हो रही है वो है तापसी पन्नू और उनके लॉंग टाइम बॉइफ्रेंड मैथियास बोयकी जी हाँ इनकी शादी को लेकर बस बनना शुरू हो चुका है क्योंकि तापसी के इस सर्प्राइज की भनक किसी को नहीं थी और जैसे ही ये बम फूटा सबने दोनों की शादी की अटकले लगानी शुरू कर दी एक रिपोर्ट की माने तो तापसी और उनके लॉंग टाइम बॉइफ्रेंड मैथियास बोय ने शादी करने का फैसला खर लिया है आपको बता दे वी टाउन की धाकड एक्ट्रिस तापसी पन्नू कई सालों से बैडमेंटन प्लेयर मैथियास बोय को डेट कर रही थी ये दोनों 10 सालों से एक दूसरे को डेट कर रहे थे मैथियास बोय डेनमार्क के रहने वाले हैं और बतोर बैडमेंटन खिलाडी वो उलमपिक मैडलिस्ट और यूरेपियन चैंपियन है लेकिन साल 2020 में उन्होंने खेल से सन्यास ले लिया था अब खबर है कि दोनों शादी के बंधन में बंधने वाले हैं बताया जा रहा है कि दोनों की शादी उदैपुर में होने वाली है हलाकि ये भी कहा जा रहा है कि इस शादी में वालिवुड स्टार्स शामिल नहीं होंगे वैसे दोनों की शादी अगले महने मार्च में होने वाली है कहा जा रहा है कि दोनों सिख और इसाई धर्म के रीती रिवास से शादी करेंगे हलाकि इस बारे में अभी तक तापसी और उनके बॉयर्फरेंड मैथियास में से किसी की तरफ से कोई कन्फरमेशन नहीं आई है पर खबर उड़ी है तो सच्चाई भी होगी खबर में इनकी शादी में सिर्फ परिबार और दोस्तों की मौजूदगी ही रहेगी पर गौर करने वाली बात ये है कि इनकी शादी में कोई भी बड़े वॉलीवूड स्टार्स की मौजूद की क्यू नहीं है वेल टापसी तो पैफ से खफा ही रहती है लेकिन वॉलीवूड स्टार्स से क्या दिक्कत है वो क्यों नहीं invited है? अब ये तो वही बता सकती है आपको क्या लगता है? कमेंट करके जरूर बताईए बाकि ऐसे ही latest news से updated रहने के लिए सब्सक्राइब करें श्रेश्ट भारत को